इलाहाबाद विश्वविद्यालय की रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया प्रारंभ हो, हो चुकी है। अगर आप रजिस्ट्रेशन करने जा रहे हैं तो कुछ प्रॉब्लम्स आएंगी। कौन सी प्रॉब्लम आएंगी इस वीडियो में हम इसी पे बात करेंगे, तो अंत तक बने रहिएगा, ध्यान से समझिएगा। अगर आप रजिस्ट्रेशन करने जा रहे होंगे और इनके नोटिफिकेशन पर ध्यान देंगे तो इन्होंने साफ साफ कहा है, यहां पर आप यहां पर फेज टू में देखेंगे तो इन्होंने कहा है after the declaration of CUET UG result 2024 the applicant can selected programme on the portal, further registration fee जो भी लगेगा will be paid for the each courses programme selected by the applicant. मतलब ये कि आप जब आप जब रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया पूरी कर लेंगे, मतलब फुल डिटेल भर लेंगे, तो फिर आप वहां जाएंगे तो आपसे दो चीजें मांगेगा। सबसे पहले तो सीयूईटी का स्कोर कार्ड और दूसरे नंबर पर मांगेगा आपका एडमिट कार्ड सीयूईटी का, ठीक है। तो स्कोर कार्ड अभी आपके पास है नहीं, एडमिट कार्ड अगर आप अपलोड करके अपलोड करना भी चाहेंगे तो भी नहीं हो सकता। और यहां पर इन्होंने क्या कहा है, इन्होंने कहा है कि जब रिजल्ट आ जाएगा तभी आप पेमेंट पहले करेंगे, फिर आप प्रोग्राम सेलेक्ट कर सकते हैं। और साथ ही साथ इन्होंने यह भी कहा है कि ईच प्रोग्राम्स के लिए अनरिजर्व ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए तीन सौ रुपया फीस लगेगा। हर प्रोग्राम, जितना प्रोग्राम आप सेलेक्ट करेंगे सबके लिए तीन तीन सौ रुपया लगेगा। अगर आप अगर आप रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं और अगर आप रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं बिना अपने CUET UG के स्कोर कार्ड के आप पूरी प्रक्रिया पूरी नहीं कर सकते। अगर आप करेंगे तो यहां पर लिख करके आ जाएगा document of the CUET score card is not uploaded. और अगर अपलोड नहीं है सीयूईटी का स्कोर कार्ड तो मेरे भाई आप जो है आप रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया पूरी नहीं कर सकते, ठीक है। और अगर आप गलत रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया में कोई भी स्कोर कार्ड या कुछ भी डाल देते हैं ऐसा, तो फिर वो जो है वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो इसलिए अभी सिर्फ आपको करना क्या है, सिर्फ आपको डिटेल भरना है। डिटेल भर करके सेव करके छोड़ दीजिए। जब आपका सीयूईटी का स्कोर कार्ड आ जाएगा, स्कोर कार्ड आने के बाद आप एडमिट कार्ड और स्कोर कार्ड अपलोड करके जब फाइनल सबमिट करेंगे तब आपको वो फीस पेमेंट के बाद आपको प्रोग्राम सेलेक्ट करने का ऑप्शन देगा। इसके अलावा अगर आपको फॉर्म भरने में कोई दिक्कत आ रही है तो आप हमारे कमेंट सेक्शन बताइए, हम उस पर वीडियोस बनाएंगे। और साथ ही साथ जैसे ही जिस जिस यूनिवर्सिटी की रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया शुरू होगी हम उस पर लगातार आपको अपडेट देते रहेंगे। बाकी कोई भी सीयूईटी से संबंधित समस्या हो कमेंट सेक्शन में आप छोड़ दीजिएगा उसको, हम उस पर वीडियो लेकर के जरूर आएंगे। Thank you so much, जय हिंद।